हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है sikkusports में। तो आज हम देखने वाले Food Corporation of India under sports quota recruitment 2022। तो यहाँ पर आपको Food Corporation of India की तरफ से जो है स्पोर्ट्स कोटा का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अब आज हम उसके बारे में फुल डिटेल जो है बात करेंगे। तो जो व्यूअर्स हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जो है सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन दबाए, ताकि आपको जो भी न्यू वैकेंसीज रहेंगी, रिजल्ट, एडमिट कार्ड, सारा कुछ जो है आप तक अपडेट पहुंचता रहेगा। ठीक है, तो वैकेंसी की तरफ बढ़ते हैं हम। तो यहाँ पर जैसा आप देखोगे तो ये अंडर स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट है और यहाँ पर आपको पोस्ट मिलेगा Assistant Grade-III में, ठीक है, जनरल डेपो में। और ये नेम ऑफ पोस्ट है, यानी असिस्टेंट जो है पोस्ट है। आपको इस पोस्ट पे जो है वो स्पोर्ट्स पर्सन के स्पोर्ट्स कोटा से लिया जाएगा। और आपका पे स्केल जो रहेगा यहाँ पर 28,200 से लेकर के 79,200, ये आपका पे स्केल है। ठीक है, अब इसके बाद बात करेंगे हम कि इसमें कौन अप्लाई कर सकता है। तो इसमें सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट्स नहीं है तो वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। जैसा आपने थंबनेल पे देखा कि इसमें एग्ज़ाम नहीं होगा, तो ये सही बात है। तो यहाँ पर हम गेम देखेंगे तो फर्स्ट गेम इसमें हॉकी है। हॉकी में दो वैकेंसी है और जेंडर यहाँ देखोगे तो आप मेल, तो सिर्फ इसमें मेल अप्लाई कर सकते हैं। और सेकंड पे है क्रिकेट। क्रिकेट में एक वैकेंसी है और वो भी मेल के लिए रिजर्व्ड है वैकेंसी। और तीसरे नंबर पे जो है फुटबॉल, फुटबॉल में भी एक वैकेंसी है और वो भी जो है मेल के लिए रिजर्व्ड है। तो Total Vacancy यहाँ पे चार है। टोटल पूरा रिक्रूटमेंट जो हो रहा है चार वैकेंसी के लिए हो रहा है और तीन गेम के लिए हो रहा है। ठीक, अब इसमें आप किसी भी स्टेट से हो, अगर आप मेल कैंडिडेट हो तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो और आपके पास इन तीन गेम का ही सर्टिफिकेट चाहिए। आप ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका गेम बास्केटबॉल है, बास्केटबॉल है और आप अप्लाई करना चाहते हो फुटबॉल में, ऐसा तो नहीं होगा। जो गेम का है सर्टिफिकेट उसी गेम में आपको अप्लाई करना है। ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ तीन गेम के लोग ही अप्लाई करेंगे, हॉकी, क्रिकेट और फुटबॉल। अब यहाँ बात आती है एज लिमिट की। तो यहाँ पर एज लिमिट देखिए 18 से 27 साल चाहिए। आपका एज जो काउंट करना है आपको 1 अगस्त 2022 यहाँ तक जो है आपकी एज काउंट कर लेनी है। अगर आप 27 साल एक महीना, 27 साल एक दिन ऐसा भी हो रहा है आपका, तो आप बिल्कुल फॉर्म मत भरिए, वो रिजेक्ट हो जाता है। तो आप जो है पहले एज काउंट करिए आपकी, 18 साल से 27 साल के बीच में है आप, तो आप इसको बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी के लोग, यानी कि you are unreserved. और जो एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा फाइव इयर्स का एस सी एस टी के लिए पाँच साल की छूट मिलेंगी एस सी एस टी के लिए और थ्री इयर्स की जो है ओ बी सी कैंडिडेट के लिए, ठीक। तो इसमें ना यू आर के लिए जैसा हमेशा कोई भी Recruitment में जनरल कैटेगरी के लिए रिजर्वेशन होता है फाइव इयर्स का, तो यहाँ पर नहीं दिया गया है, सिर्फ यहाँ पे एस सी एस टी और ओ बी सी कैंडिडेट को एज रिलैक्सेशन। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात है तो आपको ग्रेजुएशन चाहिए एनी सब्जेक्ट, ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, यानी आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस से, या बीटेक इंजीनियरिंग भी किया है आपने तो भी चल जाएगा, ठीक है। और अगर आपका अच्छा अचीवमेंट है SPORTS में, अगर आपके अच्छे अच्छे अचीवमेंट है, विनर मेडल है आपके पास, फर्स्ट पोजीशन है, तो आप ट्वेल्थ पास पे भी अप्लाई कर सकते हैं। पर सिर्फ वो प्लेयर अप्लाई कर सकता है जिसने इंटरनेशनल खेला है या सीनियर या जूनियर नेशनल में आपके पास मेडल है, ठीक है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्लेयर है, अच्छे मेडल्स है आपके पास, तो आप बिल्कुल जो है ट्वेल्थ पास पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर लिखा है, ठीक। तो ये हो गया आपका क्वालिफिकेशन। अब SPORTS क्वालिफिकेशन क्या-क्या चाहिए इसमें, ठीक है। अब यहाँ लिखा है ये नीचे के नीचे जो लिस्ट दी है इसमें से किसी भी एक में अगर आपने खेला है तो आप इस Recruitment में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला यहाँ पर दिया गया है the country in any international competitions, तो इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स चलेंगे। उसके बाद दिया गया है कि world university international competitions and a compete university teams in national, ठीक है, यानी कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स या साथ में उसके कोई भी यूनिवर्सिटी से नेशनल टीम जाती है बाहर, नेशनल के लिए यूनिवर्सिटी टीम जाती है तो वो भी चल जाएगा। अब यहाँ पे थर्ड नंबर पे दिया गया है कि स्टेट इन नेशनल कंपटीशन, तो यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं स्टेट इन नेशनल कॉम्पिटिशन्स, तो आपको ऐसा लगता है कि स्टेट का सर्टिफिकेट चलेगा, नहीं, आपने आपके स्टेट से नेशनल के लिए रिप्रेजेंट किया हो, तो ये लिखा होता है यहाँ पर में। तो यानी ये सीनियर नेशनल जूनियर नेशनल में जो भी कॉम्पिटिशन्स होते हैं उसका पार्टिसिपेशन का भी सर्टिफिकेट यहाँ पे चल जाएगा, यानी कि आप एलिजिबल रहोगे Recruitment के लिए सिर्फ, ठीक है, फॉर्म भर सकते हो आप। अब फोर्थ नंबर पे जो है आपका यहाँ पर दिया है कि university in inter university tournament conducted by inter university sports board, यानी कि ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी जो Indian association, Indian association of universities जो कंडक्ट करती है tournament all India inter university, वो सर्टिफिकेट भी यहाँ पे चल जाएगा, ठीक है। अब फिफ्थ नंबर पे दिया है कि स्कूल गेम्स के बारे में दिया। अब देखो स्कूल गेम्स में भी बहुत लोगों के क्वेश्चंस होते हैं, तो यहाँ लिखा है state schools in national sports games for school conducted by the all India school गेम्स फेडरेशन, यानी कि जो S G F I S G F I जो गेम्स कंडक्ट करता है, हर स्टेट की टीम आती है वहाँ पे, साथ में सी बी एस ई का टीम अलग से आता है, के वी एस का अलग से आता है, नवोदय विद्यालय का अलग से आता है और डी ए वी का भी अलग से टीम आता है, ठीक है ना। तो ये सारे बोर्ड्स की टीम्स जो है अलग अलग वहाँ पे आके S G F I national होता है, वहाँ पे अगर आपका पार्टिसिपेशन है या मेडल है वो सर्टिफिकेट वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग क्या करते हो, एन वी एस का जो नेशनल होता है अलग से, तो उसका सर्टिफिकेट आप जो है यहाँ पे बताते हो कि सर ये सर्टिफिकेट है मेरे पास एन वी एस का, मैं इस रिक्रूटमेंट में एलिजिबल हूँ क्या। मैं जब मैसेज में बोलता हूँ आपको नहीं हो आप एलिजिबल, तो आप बोलते हो कि हमारे सर ने बोला है कि ये भी एक नेशनल है। हाँ वो नेशनल है, आपके स्कूल, आपकी जो स्कूल लेवल से उस पर नेशनल है ये, पर ये जो ऑल इंडिया स्कूल गेम्स होता है उसके लेवल का नेशनल नहीं है। वहाँ पे जो आपकी जो एन वी एस की टीम में से जो जो एन वी एस के लिए रिप्रेजेंट करते हैं एस जी एफ आई में, वो वाला सर्टिफिकेट चलता है। वैसा ही केंद्र विद्यालय का है, उसी तरह सी बी एस ई का भी है, डी ए वी का भी है। तो सी बी एस ई के अलग से नेशनल होते हैं, डी ए वी का भी होता है, केंद्र विद्यालय के भी होते हैं। तो आपकी एक टीम बनती है, फिर वो जा कर के आपके के वी एस या सी बी एस ई के लिए रिप्रेजेंट करके एस जी एफ आई खेलती है, तो वो वाला सर्टिफिकेट यहाँ चलेगा, ठीक है ना। आपका हो गया क्लियर डाउट इसमें। अब इसके बाद बारी आती है कि प्रेफरेंस कैसे मिलेंगी। तो देखिए, पहला प्रेफरेंस हमेशा की तरह जो इंटरनेशनल प्लेयर होते हैं उनको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाता है, और उसके बाद जो है सीनियर या जूनियर नेशनल में जिन लोगों ने मेडल लिया है उन लोगों को मैं, मैं ये दिया जाता है सेकंड प्रेफरेंस। और थर्ड प्रेफरेंस यहाँ पे दिया है कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स, फिर उसके बाद दिया है स्टेट स्कूल गेम्स, ठीक है, यानी कि एस जी एफ आई। तो ये तरीका है इनका भर्ती करने का। फिर उसके बाद में जो रहेगा ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी के जो कॉम्पिटिशन्स रहेंगे उसको लेंगे वो। अब यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे तो सिलेक्शन प्रोसेस में देखो, selection will be through process of trials and verification of original documents, यानी कि प्योरली जो है आपका ट्रायल्स होगा और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके चेक होंगे। और आप ट्रायल को लिए जाओगे तब आपको ना टीए देंगे ना डीए देंगे, वो आपको खुद अरेंज करना है। अब इस फॉर्म को आपको फिल करने के बाद किस एड्रेस पे सेंड करना है, देखो ये फॉर्म जो है ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है। आपको जो ये फॉर्म है पूरी तरह से ऑफलाइन फिल करके इनके एड्रेस पे सेंड करना है। तो यहाँ पर आपको लिख कर दिया गया है, complete application in this regard must be submitted बाई रजिस्टर्ड पोस्ट, रजिस्टर्ड और स्पीड पोस्ट, यानी कि आपको जो फॉर्म है सिर्फ दो ही पोस्ट से करना है, एक रजिस्टर्ड और एक स्पीड पोस्ट, दोनों में से किसी से भी कर सकते हो आप। आप याद रखना इसको प्राइवेट कुरियर या ऑर्डिनरी पोस्ट इनसे मत करना, ठीक है ना। अब भेजना क्या है तो ये देखिए यहाँ पे लिखा है द सेक्रेटरी से, तो ये नोएडा यूपी, इस एड्रेस पे आपको भेजना है। देखो यहाँ से पूरा पढ़ लेना आपने, इस एड्रेस पे आपको पूरा जो है आपका application form neat and clean अच्छे हैंड राइटिंग्स में आपने फिल करके सारे डॉक्यूमेंट अटेस्टेड कॉपीज लगा करके आपको सेंड करना है इनके एड्रेस पे, ठीक। आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या सेंड करना है साथ में, तो इसी पीडीएफ में आपको Application form मिलेगा एनेक्सचर ए बोल करके, नीचे मैं बताता हूँ लास्ट में, तो वो वाला फॉर्म आपको प्रिंट करना है, वो फिल करना है। उसके बाद दो पासपोर्ट फ़ोटोज़, एक जो है Application form पे पेस्ट होगी और एक लूज़ आपको साथ में सेंड करनी है। अब तीसरे नंबर पे जो है आपका डेट ऑफ प्रूफ के लिए आप टेंथ की मार्कशीट लगा सकते हो या साथ में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सर्टिफिकेट या किसी अथॉरिटी जो आपको बर्थ सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है वो वाला सेल्फ अटेस्टेड लगाना है। अब एजुकेशन सर्टिफिकेट में टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, साथ में आपकी ग्रेजुएशन की सारे मार्कशीट और डिग्री सर्टिफिकेट है तो डिग्री और लिविंग सर्टिफिकेट, ठीक है, सारे एजुकेशन के सर्टिफिकेट सेल्फ अटेस्टेड लगाने हैं आपको। अब यहाँ फिफ्थ नंबर पे है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, तो ये एनेक्सचर भी नीचे में है ब्लैंक में, आप प्रिंट करके उसको फिल करना। किसी भी जो आपको जो नॉन पर्सन है, यानी कि कोई आप गांव में रहते हो तो वहाँ पे ग्राम पंचायत हो गया, या सिटी में रहते हो नगर निगम हो गया, तो जो अच्छे लीडर्स होते हैं, कोई नगर सेवक, वार्ड मेंबर, तो उनसे स्टैम्प वैम्प लेकर के साइन लेकर के आप वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट फिल करके सेंड कर सकते हो, ठीक है। अब सिक्स नंबर पे आता है आपका लास्ट थ्री इयर्स का अचीवमेंट। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो डेट है, मैं डेट भी बता देता हूँ कि किस डेट के बाद के सर्टिफिकेट यहाँ पे चलेंगे। तो साथ में आपको SPORTS अचीवमेंट के सर्टिफिकेट भेजने हैं और जो आपको फॉर्म नंबर वन टू थ्री जो रहेगा लास्ट टेन डेज़ का लेटेस्ट पब्लिश रहना चाहिए, मतलब ये एडवर्टाइजमेंट पब्लिश होने के दस दिन के बाद का जो है आपका फॉर्म नंबर वन टू वो साइन होना चाहिए, ठीक है। अब ये तो यहाँ लिखा है कि original education, date of birth proof and more sports certificate may be shown at the time of, जब भी आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा ट्रायल के टाइम पे आपको ये जो आपने डॉक्यूमेंट सेंड किए हैं ये आपको ओरिजिनल में इनको शो करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो सर्टिफिकेट आपके पास ओरिजिनल में है आप वही सेंड करना है इनको, फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड करा के सारे डॉक्यूमेंट्स पूरे अच्छे से सेल्फ अटेस्टेड करना। इसमें अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। अब ये तो हो गया आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में। अब इसको, अब इसमें तो मैंने पहले तो बताया कि ऑल ओवर इंडिया से सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो फिर भी आप नोटिफिकेशन में देख लो, citizen of India, Nepal, Bhutan, ठीक है। तो आप समझ ही गए हो कि ये ऑल ओवर इंडिया से भर्ती है, इसमें आप कोई भी अप्लाई कर सकता है। अब इसकी लास्ट डेट जानेंगे हम, तो यहाँ पर देखिए लास्ट डेट जो रहेंगी आपकी 18 अगस्त 2022, 18 अगस्त 2022 के पहले आपका फॉर्म इनके एड्रेस पे पहुँच जाना चाहिए। अब जो लोग Jammu Kashmir and north east state से है तो उनके लिए लास्ट डेट जो रहेंगी 2 सितंबर 2022, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि सितंबर तक जो है सिर्फ फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म जो है कलेक्ट ही हो रहे हैं, सितंबर तक इनकी तरफ से कोई हरकत नहीं होगी कॉल लेटर इशू होने की। तो जो भी है बाद में जैसे भी किसी को कॉल लेटर आएगा तो मैं अपने ग्रुप में मैसेज कर दूंगा या आपको इसी तरह वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। तो ये लास्ट डेट आपने याद रखनी है अठारह अठारह अगस्त 2022, ठीक है। अठारह अगस्त 2022 जो है ये नॉर्मल स्टेट्स जैसे बाकी एमपी, यूपी, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु, फिर तेलंगाना, ये बाकी जो राज्य है इनके लिए 18 अगस्त आपके लिए लास्ट डेट है। और सिर्फ जम्मू कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के लिए 2 सितंबर उनकी लास्ट डेट है, ठीक। तो इसमें मैं नीचे में फॉर्म बताता हूँ आपको कि फॉर्म कैसा है, इसका एप्लीकेशन फॉर्म इसी पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। देखो यहाँ पे लिखा है जो भी सेलेक्ट होगा कैंडिडेट उसको जो है 1 लाख रुपए का बॉन्ड साइन करना पड़ेगा सर्विस के लिए, कंटिन्यू 3 साल के लिए। तो ये बॉन्ड क्यों साइन करते हैं पता है क्या? जैसे बहुत सारे प्लेयर क्या करते हैं, जैसे आप ज्वाइन कर लिया, ज्वाइन करने के बाद 6-7 महीने रह लिए और कहीं दूसरी तरफ से ऑफर आ गया तो दूसरे तरफ चले जाते हैं प्लेयर्स, तो इसलिए वो बॉन्ड साइन करा के लेते हैं। अभी तो ये तो सभी जगह हो गया है, रेलवेज़ में हो गया 3-4 साल का, इनकम टैक्स में हो गया और डिपार्टमेंट ऑफ पोस्टल में हो गया, सब जगह में आप जहाँ पे भी जाओगे आपको बॉन्ड साइन करना ही पड़ेगा 3 साल 2 साल के लिए कि आपको वो छोड़े ना। नहीं तो क्या हो रहा है कि अच्छा प्लेयर उनको मिल जाता है, फिर बाद में आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी बाहर दूसरे गवर्नमेंट टीम से मिलती है तो आप वहाँ से इधर का स्किप करके वहाँ जाते हो, तो उनको एक वैकेंसी के लिए भर्ती निकालना बहुत मुश्किल जाता है। तो ये देखो ये फॉर्म है एनेक्सचर 1, तो इसको आप पूरा क्लीन एंड नीट जो है फिल करना है, ठीक है। तो ये पूरी तरह से आप फिल करना है अच्छे से। तो आपका SPORTS अचीवमेंट देखिए यहाँ पे आपको 11 नंबर पे दिखेगा SPORTS परफॉर्मेंस आफ्टर 1 जनवरी 2019 के बाद के जो सर्टिफिकेट्स में जो SPORTS में जो खेले हैं वो सर्टिफिकेट यहाँ पे चलेंगे, ठीक है। ये आपका फॉर्म है, ये भी प्रिंट करना है आपको। ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, नगर निगम या ग्राम पंचायत या कोई कॉलेज के हेडमास्टर जो स्कूल में पढ़ते हो वहाँ से कॉलेज में वहाँ से भी साइन ले सकते हो आप इस पर।
ठीक है। और इसके बाद ये जो है फॉर्म नंबर वन है, जैसा मैं हर बार हर वीडियो में बताता हूँ, और ये फॉर्म नंबर टू है, इसके बारे में मैंने वीडियो बना के रखा है, आपको आई बटन में दिख रहा होगा, तो वो आप एक बार देख लेना। अगर जो न्यू सब्सक्राइबर है उन जिनको नहीं पता है, जो न्यू व्यूअर्स है, तो इसके बारे में मैंने वीडियो बना के रखा है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मैं फॉर्म कैसे फिल करना उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँ, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो कि मैंने फॉर्म कैसे फिल करना है, उसके ऊपर वीडियो बनानी है या नहीं बनानी है, ठीक है। अगर आपको इजी है, एक दो पेज का है, इजी है, कोई दिक्कत नहीं आएंगी। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, है ना। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो, और कुछ डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हो। और मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी दिया है, वहाँ से जा कर के आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। तो मैं फिर भी एक बार आपको टेलीग्राम ग्रुप बता देता हूँ। ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, जिससे आप सारी अपडेट सही समय पे आपको मिलते रहेंगी, ठीक है। तो इसमें क्या है कि मैं <clears throat> सारे जो भी एडमिट कार्ड रिज़ल्ट आते हैं तो ये ग्रुप से मैं आपको संपर्क करता हूँ, मतलब मैसेज दे देता हूँ अंदर में। तो Sports Quota Recruitment आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम में, तो आपको इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, ताकि अब तक जो भी है आप ऑफलाइन हो या कुछ हो तो आपको ग्रुप में सब लिख करके रहेगा कि कौन सा एडमिट कार्ड आया, कौन सा रिक्रूटमेंट आया है। तो मैं हर बार एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ भी लगाता हूँ, जिसमें आपको Government Jobs की जो है नॉर्मल एग्जामिनेशन होती है उसकी भी इंफॉर्मेशन यहाँ से मिलती रहती है, ठीक है। Thank you for watching my video. मैं मिलूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.